है तो what's up guys, welcome back to another video of code with Dhruv YouTube channel. और फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम हमारे होम योगा ऐप को आगे बढ़ाते हुए इसमें जो हमने डेटा डेटाबेस में एंट्री करी है उसको रीड करने की कोशिश करेंगे। तो चलिए बिना समय गवाए आज के इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, जैसा कि आपको मालूम है कि पिछले वीडियो में हमने कंसोल लेवल पर हमारे डेटा को रीड करा था, पर आज के इस वीडियो में हम इसे हमारे ऐप में पूरे तरीके से शो करेंगे। तो आ, मैं यहाँ पर मैं जो है वो आपको स्क्रीन शेयर कर देता हूँ मेरे आ, आ, मोबाइल की, ताकि आपको भी दिखे कि मैं यहाँ पर आ, क्या काम कर रहा हूँ। सो या सो ये रहा मेरा स्क्रीन। नाइस, तो ये मेरी स्क्रीन आ गई है और मैं इसको यहाँ साइड में लगा देता हूँ और इस तरीके से बढ़िया। चलो, तो अभी हमारा सब काम हो गया है। कंसोल लेवल पर हमने डेटा को रीड कर लिया था और अब अगर मैं यहाँ पर देखूँ मेरे होम मेरे इनिट स्टेट में, तो मुझे यहाँ पर रीड योगा सम एंट्री दिख रहा है। तो इसके हिसाब से मुझे यहाँ पर डेटाबेस की कुछ एंट्रीज देखने को मिलनी चाहिए थी। अगर मैं इस पर होवर करूँ तो रीड योगा सम एंट्रीज एंड यहाँ पर हमें प्रिंट करवाना चाहिए। आ, क्या प्रिंट कर रहा है? जी हाँ, इसको प्रिंट भी करना चाहिए। तो एक और बार मैं इसको रन करके देखता हूँ एंड चेक करते हैं कि हमारी ये सारी एंट्रीज आ रही है या नहीं। So performing hot restart home page, और हम होम पेज पर आ गए। बोल रहा है कि image dot O S no okay, I think मैंने यहाँ पर नेट भी बंद कर दिया है। ठीक है, तो बाकी हम नीचे देखते हैं क्या हमें आ, कुछ डेटा देखने को मिला। वापस से मुझे शायद हॉट हॉट रिस्टार्ट करना पड़ेगा इसे। So restarted application, home page and या हमें यहाँ पर इमेजेस देखने को मिल गई। बट हमें यहाँ पर जो योगा है उस योगा का जो हमें कंसोल स्क्रीन में जो चीज़ें थी वो देखने को नहीं मिली, जो भी चीज़ें हमें यहाँ पर देखने को मिलनी चाहिए थी। एनीवेज, हम इसको एक बार यहाँ पर प्रिंट करा के देखते हैं। तो देखो रीड योगा सम एंट्री हम यहाँ पर तो सेव करवा ही रहे हैं योगा सम लिस्ट में। तो मैं क्या करूँगा, सिंपली मैं नीचे जाऊँगा योगा फॉर ऑल में, control F yoga for all, और यहाँ पर आने के बाद में मैं क्या करूँगा कि यहाँ पर मैंने बनाए हुए हैं कंटेनर्स। तो देखो यहाँ पर योगा फॉर ऑल एंड ये टेक्स्ट एंड then ये इंकवेल। तो देखो मैंने यहाँ पर अलग अलग इंकवेल बनाया हुआ है, ये इंकवेल देन एक और इंकवेल। तो मैं क्या करूँगा कि एक लिस्ट क्रिएट करूँगा, लिस्ट व्यू। तो मैं यहाँ पर लिखूँगा लिस्ट व्यू, जूम कर देता हूँ थोड़ा सा ताकि आप लोगों को साफ साफ ये दिखे। लिस्ट व्यू डॉट बिल्डर, List view dot builder and then builder लिखने के बाद में मुझे यहाँ पर आइटम बिल्डर पास कराना पड़ेगा। So item builder, item builder में मैं यहाँ पर पास कराऊंगा कंटेक्स्ट और इंडेक्स एंड uh, यहाँ पर मुझे क्या करना पड़ेगा, चीज़ें रिटर्न करनी पड़ेगी। तो यहाँ पर मैं लिखता हूँ रिटर्न और यहाँ पर मैं रिटर्न क्या करूँगा, एक कंप्लीट इंक वेल को मैं रिटर्न कर दूंगा। तो मैं इस पूरे को यहाँ से कॉपी करता हूँ। तो यहाँ पर मैंने इस पूरे इंक वेल को यहाँ पर कॉपी पेस्ट कर दिया है एंड देन इसके बाद में मैं एंड में यहाँ पर एक ये जो मेरा इंक वेल है इसको मैं कॉमा लगा देता हूँ ताकि ये एरर ना दे मुझे। एंड ये करने के बाद में आ, मैं यहाँ पर सारी जो चीज़ें हैं उसको यहाँ पर पेस्ट करना चाहता हूँ। जैसे कि मेरा नेटवर्क इमेज है तो उसके लिए आ, मैं यहाँ पर क्या करूँगा, मैं कुछ इस तरीके से लिखूँगा। तो ये नेटवर्क इमेज को मैं यहाँ से करूँगा कट एंड देन इसके बाद मैं लिखूँगा yoga sum list, yoga sum list and then यहाँ पर दूंगा मैं index, index and then dot and yoga workout name background image and then dot to string. तो ये क्या हो गया, मेरी यहाँ पर पूरी स्ट्रिंग कॉपी हो गई। देन इसके बाद में मुझे इसका नाम देना है, तो योगा फॉर बिगिनर्स की जगह yoga sum list, yoga sum list, then again index and then dot yoga workout का नेम मुझे यहाँ पर पास कराना है। तो योगा वर्कआउट नेम, देन इसके बाद में टाइम टेकन, तो मैं यहाँ पर लास्ट टाइम की जगह पर यहाँ पर लिख दूंगा time taken. So yoga sum list and then index then dot और टाइम, ओके मुझे यहाँ पर टाइम टेकन और यहाँ पर ये स्ट्रिंग में मुझे टाइम टेकन लिख के बता देगा कि इतना टाइम मैं ले रहा हूँ। ठीक है, ये इतना मेरा यहाँ पर काम हो जाएगा और तो यहाँ पर कुछ मेरे पास है नहीं बताने को। ठीक है, तो इतना मैं करता हूँ। बाकी मुझे यहाँ पर एक और चीज़ पास करानी पड़ेगी जो कि मेरा आइटम काउंट। सो मैं यहाँ पर लिखता हूँ आइटम काउंट, आइटम काउंट और आइटम काउंट में क्या लिख दूंगा, yoga sum list dot length. जी हाँ, तो ये मुझे यहाँ पर लेंथ रिटर्न कर देगा। अब इसके बाद में मैं इसको एक बार हॉट हॉट रीस्टार्ट कराता हूँ और चेक करता हूँ कि यहाँ पर मुझे जितने भी मेरे योगा फॉर ऑल में मेरी जितनी भी एंट्रीज है वो मुझे देखने को मिल रही है। तो मैं होम पेज योगा पर क्लिक करूँगा तो ये बोलेगा yoga sum list has not been initialize. I think मैंने यहाँ पर आ, इसको ट्रू रिटर्न नहीं कराया शायद, इसलिए ये मुझे वहाँ पर आ, जो प्रिंट है वो करके नहीं दे रहा था चीज़ें। तो योगा सम लिस्ट एंड ऊपर ओके सो इज़ लोडिंग मुझे यहाँ पर फॉल्स तो मैंने यहाँ पर करा हुआ है। सो सेट स्टेट मुझे यहाँ पर रन करना था, तो set state and set state मैं ऊपर कर देता हूँ।
नीचे कर देता हूँ एंड then इसके बाद में इस लोडिंग को मैं यहाँ पर कर देता हूँ और एक बार इसको फिर से रन करने की कोशिश करता हूँ। So set state run set state मैंने नहीं लगाता, इसके कारण शायद ये एरर मुझे देखने को मिल रहा है। तो होम पेज पे मैं क्लिक करूँगा and still yoga sum list has not been initialize. Yoga sum list has, I think यहाँ पर क्या इशू हो रहा है कि यहाँ पर मेरा ये रन हो रहा है एंड then ये रन होने के बाद में this dot yoga sum list और ये सारी चीज़ें, आई थिंक मुझे इसको सेट स्टेट में डालना चाहिए, ऑल्ट शिफ्ट, ठीक है, तो ये फिर इसको चेंज कर देगा और मुझे इसको डिलीट कर देना चाहिए। बट अगर ये इस तरीके से होगा तो आई डोंट थिंक सो कि आ, यहाँ पर कुछ चेंज आने वाला है। योगा सम लिस्ट मैं एक बार इसको प्रिंट करा रहा हूँ तो प्रिंट भी नहीं हो रहा है वैसे कुछ। सो, एक काम करता हूँ, मैं प्रिंट करके देखता हूँ यहाँ पर इसको, प्रिंट योगा सम लिस्ट और सेमीकॉलन लगाता हूँ एंड देन अब वापस से ट्राई करता हूँ। सो, कल हमने मतलब जब पिछला जो हमारा वीडियो था उसमें हमने काफ़ी अच्छे तरीके से रीड करा था, बट uh, आज we are finding some issues again. Red screen, ओहो, and white screen we got, but यहाँ पर कोई हमें रिस्पॉन्स देखने को नहीं मिल रहा है। सो लेट्स सी, मतलब यहाँ पर हमारा डेटा तो आया है और हैश साइज मतलब कि ठीक है, ठीक है, मतलब कि रन हो रहा है, ठीक है, रन हो रहा है। देखो हमारा ये, क्योंकि देखो हमारा पहले आ रहा था कि रेड स्क्रीन आ रहा था, उसमें बता रहा था इनिशियलाइज नहीं हुआ, बट अब इनिशियलाइज हो चुका है, बट अब आपका यहाँ पर लिस्ट व्यू से रिलेटेड कुछ यहाँ पर एरर निकल के आ रहा है। नाइस, तो हमें उसे फिक्स करना है, तो लिस्ट व्यू पे चलते हैं। List view yoga for all, जी हाँ, लिस्ट व्यू डॉट बिल्डर, और इसमें हम श्रिंक रैप को ट्रू कर देते हैं, श्रिंक रैप को ट्रू कर देते हैं एंड देन अगेन रन, देखते हैं अब क्या स्थिति है। और रीस्टार्ट मतलब हॉट रीस्टार्ट, हॉट रीस्टार्ट क्योंकि हम इनिट स्टेट वाले जो फंक्शन को बार बार रन करवा रहे हैं, ठीक है। तो yoga for all, yoga for beginners, still हमें वही चीज़ देखने को मिली है और yoga sum list has not been initialize and इसके बाद में सिंपल हमें यहाँ पर सेट स्टेट मेथड हमारी कॉल हो गई है। सो, एक बार मैं योगा फॉर बिगिनर्स को मतलब प्रिंट तो यहाँ पर वैसे मैं करवा रहा हूँ बट स्टिल ये मुझे कुछ चीज़ रिटर्न नहीं करके दे रहा है। तो इनिट स्टेट में कॉल हो रही है हमारी, ये रही योगा सम लिस्ट, ये हमें रिटर्न रिटर्न करनी चाहिए लिस्ट जो कि अच्छा ये हमारी है read yoga sum entry and then इसके बाद में दिस योगा सम एंट्री। तो ठीक है, मैं इस एरर को फिगर आउट करता हूँ देन उसके बाद मैं आपको वापस बताता हूँ। ओके, सो एरर ये था कि <laughs> मैंने जो है मेरा ऐप को वापस से रीइंस्टॉल करा था और जिसके बीच में मैंने ये जो मेक योगा सम एंट्री थी इसको कमेंट आउट कर रखा था। तो इससे क्या हुआ कि मेरे इसमें कुछ एंट्रीज हुई नहीं और उसके कारण डेटाबेस मुझे कुछ रिटर्न कर नहीं पा रहा और उसके कारण मैं यहाँ पर कुछ जो है वो आउटपुट देख नहीं पा रहा। तो पिछले वीडियो के बाद में मैंने मेरा ऐप को अनइंस्टॉल करा था, जिसकी वजह से आ, मैं उसमें वापस एंट्री नहीं कर पाया और डेटाबेस में कुछ एंट्री नहीं हुई, तो इसकी वजह से ये सब एरर्स हो रहे थे। तो हम एक और बार यहाँ पर हमारा ऐप को रन करते हैं। मैंने इसे अभी आपके सामने अनकमेंट करा है और मैं अब होम पेज पर क्लिक करता हूँ और होम पेज पर क्लिक करने के बाद में आप देख सकते हैं कि बिगिनर योगा नाम की हमारे पास में एक यहाँ पर नई कैटेगरी निकल के आती है जो कि अलग थे, जैसे आपने पहले देख रहे थे, पहले नीचे के तीन थे, अभी ऊपर का एक और नया जुड़ के आ गया है। बट दिक्कत ये हो रही है कि इसमें बैकग्राउंड इमेज नहीं आ रही है। ये बोल रहा है कि B A H T T P S in U R L. I think मैंने यहाँ पर कहीं B A H T T P S का इस्तेमाल कर दिया है आ, इसमें। जी हाँ, तो यहाँ पर मैंने इसका इस्तेमाल कर दिया, सॉरी। <laughs> सो अब उसके कारण यहाँ पर इमेज नहीं आ रही है। बट यहाँ पर हमारी देखिए जो एंट्रीज हैं वो यहाँ पर आ रही हैं और इसके बाद में हमें क्या करना है, इसके क्लिक होने पर हमें इसके अंदर के जितनी भी योगा की एंट्रीज है उसे शो करवाना है। तो उसके लिए मैं क्या करता हूँ कि उसके लिए मैं योगा का नाम या फिर हम काम करते हैं यार योगा की एक यूनिक की रखते हैं ना, वो सही रहेगा। तो हम एक काम करते हैं, हम हर एक हम, हम हमारे हर एक योगा की योगा सम एंट्री की एक यूनिक की रखेंगे, जिसको हम जब भी कोई नया योगा ऐड करेंगे तो वन टू थ्री फोर इस तरीके से रखेंगे, ताकि क्या हो कि हम उस की के आधार पर उसकी सारी डिटेल्स निकाल सकें। अब किसी का नाम सेम हो सकता है, बिगिनर योगा आपका योगा फॉर ऑल में भी हो सकता है, बिगिनर योगा आपके किड्स में भी हो सकता है, बिगिनर योगा आपके जो ओल्ड सिटीजन है उसके इसमें भी बिगिनर योगा हो सकता है, ठीक है। तो वो है, बट हम एक की रखेंगे तो उससे हमें काफ़ी अच्छा अच्छा से समझ में आएगा चीज़ें। तो ये मैं आपको टास्क देता हूँ कि आपको योगा सम एंट्री में एक नई फील्ड जो है वो जोड़नी है, और मैंने आपको बताया ही है किस तरीके से फील्ड को जोड़नी है। अगर आपको नहीं पता तो आप वो वीडियोस वापस जाके चेकआउट कर लीजिए कि किस तरीके से आपको करना है। तो आपको यहाँ पर एक नई आईडी क्रिएट करनी है। ये आईडी तो आपके डेटाबेस में सेव रहेगी, इसको आप रहने दीजिए, एक अलग से आईडी बनाइए जो कि आप खुद मैनुअली एंटर करेंगे। ओके, सो एक की बनाइए जिसको आप एंटर करें और सारे आपके जितने भी डेटाबेस उसमें चेंजेस कीजिए, खुद से ट्राई कीजिएगा, वीडियो को तभी देखिएगा जब आपको लगे कि अब मुझसे नहीं हो रहा। ओके, तो ये आप ट्राई कीजिए, और मैं भी यहाँ पर इसमें चेंजेस कर दूंगा तब तक। और स्टिल अगर आपको मतलब वीडियो देख के भी समझ में नहीं आ रहा हो तो आप कोड को भी देख सकते हैं डिस्क्रिप्शन में, तो आपको हर बार कोड के कोड की लिंक मिली जाती है, तो आप वहाँ से चेक कर सकते हैं कि किस तरीके से उसे करना चाहिए था। तो फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, और uh, मुझे मालूम है कि मैं काफ़ी स्लो चल रहा हूँ, but I am trying my best, और uh, मैं जितना कर सकता हूँ मैं उतना कर रहा हूँ, बट मैं और ट्राई करूँगा और ज़्यादा कंटेंट लाने की। ओके, तो फिलहाल के इस वीडियो में इतना ही, मिलूंगा मैं आपसे नेक्स्ट वाले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।